तुम लोगों दिखाँगा कि मैं इंटा वालरेंट ओवरक्लॉग कैसे किया सबसे पहले ठीक है पहले हम सलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर इसके लिए मैं डिस्प्ले करणा करूंगा तुम लोगों के पहले में को इधर इतने Fps से इतने Fps और 40 Fps से 120 Fps में जब शिफ्ट करें तब आ रहे था वो कैसे आ रहे मैं बताता हूं सबसे पहले मैंने वालरेंट कुछ कोला ने ठीक है इधर गया यह जो है रहे इस पर राइट क्लिक करोगे तो दो अधा है जी फोस एक्स्पिरिंस वह है जाब अपडेट साते हैं और कंट्रोल पानल वह है जाब मोडिफिकेशन कर सकते हैं कि तुम लोग क्या चीज की ताफास चाहिए यूजिली सब इधर ही करते हैं कि यह सब ऐसे यह सब तो करना ही है कि प्रसेसर चेक करना है कौन सा है इंस्टाल यह सब तुम तुम्हारे हिसाब से कर सकते हो ठीक है और यह तो हो गया अभी वालरेंट अभर क्लॉक किया है तो कैसे किया है तो वह यह ग्लोबल चैटिंग है इसके पास प्रोग्राम सेटिंग्स जो है रहा है वहापर जाओ गया इधर से सेलेक्ट प्रोग्राम तो कस्टमाइज तो टूक है मैंने वालरेंट के है और हां यह परफॉमेंस एन विडिया अब यह तो बेसिक तिंग हो गय अभी यहां पे भी तुम्हों चेंज करना है विस्पर मोड में सबसे मेरा तो यूजिली 60Hz के लापटाप पे तो 120 fps दे रहा है वो एक चीज तुम्हों फुल मार्च पे करना है मेरे लिए तो 120 है तुम्हारा अगर 140 fps का मॉनिटर हो या उससे ज्यादा का भी हो तो यह तो दूसरी चीज इदा माक्स फ्रेम रेट है तो थाउजन पर कर दो तो थाउजन पर रखा है ठीक है और यहां से सब इंदम फुल पर रखना जैसे वर्चल रियालिटी प्रिरेंडर्ड फ्रेम फॉर इसली जीरो पर रहता है वर्टिकल सिंक आडप्टिव मैं तो सब आन किय है ठीक है और आंटी अनलाइजिंग एटेक्स पर किया मैंने जिससे गेम का जो क्वालिटी रहता है वह भी इंप्रोव हो जाता है ठीक है यहां पर आपलाई कर दिना उसके बाद यह क्लोस करना ठीक है दो बार रिफ्रेश करो और गेम चलो करो तो इदर वह फिजिक्स एक सीप्यू आएगा मिलेको तो चलता है मैं कोई तो बॉदर नहीं कर था क्योंगी वहां पर मुश्किल चमार पी देखना रहता है है यह तुम लोगों में स्ट्रीम के तुरू नहीं को यह मैं फिसका महटाया ठीक है तो इदे तुम लोगों दिख रहा होगा फिजिक्स स्बस्ट कर भूब्स्ट को पोग डिक्राओगा PSYX-CPU जायना हो स्बस्टार बनाग्नाच इनल्वद्ट तो फिरे में उद्सतीक रू फिसिक्स 9 दीक्स डीक है अन् लेड्सको快 पोण टोणे स्बस्टें स्बस्टेंजनी Energy कर दो कर दो इस पेपी मेरे अग्राफिक सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो कर दो